आईए अब हम इसकी क्रियाविधी समझते हैं यहाँ पर हमने लिया है अलकिल नाइट्राइल जिसका सूतर है CH3CN जहाँ पर हम जानते हैं कार्बन और नाइट्रोजन के बीच ट्रिपल बॉंड है और साथी साथ नाइट्रोजन के पास होता है एक लोन पेर जब हम इसका अम ने लोन पेर देकर प्रोटोन एच के साथ बंद बना लेता है और यहाँ पर हमें जो नहीं सरचना मिलती है वो होगी CH3CN जिसमें नाइट्रोजन के उपर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज अब जैसे ही नाइट्रोजन के पास पॉजिटिव चार्ज आएगा यहाँ कार् और इसे एलेक्रान की पूरती करेगा जल में ऑक्सीजन के पास दो लोन पेर होते हैं तो अक्सीजन अपने लोन पेर और को क्छार्ग करके उसके साथ बंद बना लेगा और यहाँ पर हम देखें जो इस तरह से हमें मिलेगा CH3, C जिससे जुड़ा हुआ है जल OH2 ये पूरा इस तरह से जुड़ा हुआ है और इसके साथ कार्बन से ही जुड़ा हुआ है द्विबंध के साथ NH जिसमें नाइट्रोजन के ऊपर अब फिर से लोन प्यार आ चुके हैं अब यहां पर जैसे ही ऑक्सीजन इलेक्ट होना अस्थाइत को दर्शाता है इसकी वज़े से यह अब ऑक्सीजन हाइड्रोजन का जो इलेक्ट्रान जोड़ा है उसे अपनी और खीच लेगा और यहां से जो हैड्रोजन है वह एच्प्लस के रूप में यहां से निसकाशित हो जाएगा तो इस तरह से अब यहां पर चुकि जो एच्प्लस प्रोटॉन निकला है वो कहीं बाहर नहीं जाने वाला है यहां पर चुकि नाइट्रोजन के पास फिर से लोन पेर आ चुके हैं तो यह इस प्रोटॉन को फिर से अपने लोन पेर दे कर उसके साथ बंद बना लेगा और इस तरह से यहां पर हमारे प जैसे ही नाइट्रोजन पर क्योंकि यह प्रोटॉन ग्रहन कर चुका है तो नाइट्रोजन के ऊपर यहाँ पर फिर से पॉजिटिव चार्ज आएगा और इसकी वज़े से यह कार्बन नाइट्रोजन के भी जो एक और पाई इलेक्ट्रान जोड़ा है अब उसे वह खीच ले प्रोटॉन एट्रोजन चार्ज लेकिद्ध द्वी बंद करेगा जैसे ही अपने इलेक्ट्रान जोड़े देगा इस पर पॉजिटिव चार्ज आज आएगा जिसकी पूर्ति यह औक्सीजन hydrogen के बीच electron जोडों को खीज कर करेगा और इस तरह से यहाँ पर फिर से hydrogen H plus के रूप में बाहर निस्काशित हो जाएगा यहाँ पर फिर से यह जो H plus बाहर निकल रहा है उसे nitrogen जो की जिसकी पास loan pair है वो फिर से इसे ग्रहन कर लेगा और इस तरह से यहाँ पर जो हमें सरचना मिल जाएगी वो हो जाएगी CH3C double bond O NH2 यहाँ पर जो सरचना यह हमें हमाइड मिली है और इमाइड जो है यहाँ पर nitrogen के पास क्योंकि loan pair है और इसलिए यह जो निस्काशित proton है उसे यहाँ पर ग्रहन कर लेगा और इस तरह से हमें मिलेगी जो नहीं सरचना होगी वो होगी CH3C double bond O और साथी साथ कार्बन से ही जुड़ा हुआगा NH3 जिसमें चुकिए प्रोटॉन ग्रहन चुका है ग्रहन कर चुका है nitrogen इस पर आजाएगा पॉजिटिव चार्ज अब चुकिए यहाँ पर NH3 प्लस है इसलिए अब यह जो NH3 प्लस है बड़ी आसानी से कार्बन और नाइट्रोजन के इलेक्ट्रान जोड़े को लेकर यह एनस्ट्री अमोनिया के रूप में बाहर निकल जाएगा और जैसे ही अमोनिया बाहर निकलती है यहाँ पर हमें जो मध्यवर्ती स्पीसीज मिलेगी वह हो जाएगी सी एस्ट्री सी जिस पर पॉजिटिव चार्ज होगा और उससे जुड़ा होगा डबल बॉन ओ अब यहाँ पर कार्बन बहुत ही ज्यादा धनात्मत आवेश होने की वज़े से इसे इलेक्ट्रान डेफिसेंट हो जाएगा और इसे इलेक्ट्रान की पूर्ती अफिर से करेगा जल का अनू यहाँ से जल का अनू इससे ऑक्सीजन जो है अपने लोन पेर दे कर इसके साथ बंद बना लेगा और इस तरह हमें नहीं सरचना मिलेगी C-H3, C-O-O और साथी साथ कार्बन से ही जुड़ा होगा OH2 जैसे ही ऑक्सीजन कार्बन को अपने इलेक्ट्रान जोड़े दे कर बंद बनाएगा यहाँ पर ऑक्सीजन के उपर फिर से पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और इसे निरस्त करने के लिए वह ऑक्सीजन हाड् के बीच के इलेक्ट्रान जोड़े को लेगा और यहाँ से प्रोटॉन H प्लस के रूप में निस्काशित हो जाएगा और आप देख सकते हैं हम अपने फाइनल प्रोड़क्ट के तरफ पहुच गये हैं और यह सरचना हो गई C-H3C double bond O और साथी साथ कार्बन से ही जुड़ लिया है साथ ही साथ यहां पर हम देख रहे हैं कि शुरुवात में ही यहां पर अमल यानि कि प्रोटॉन के रूप में उप्योग हुआ बीच में यह निस्काशित हुआ फिर से उप्योग हुआ और अंत में पुना H-plus के रूप में बाहर निकल गया यह इस पूरी प्रक्र कि अभिक्रिया की ढाइए अब हम करम प्राप्त करनेकी यह चांटे compression के द्वारा हम करम कैसे प्राप्ति करेंगे हम जानते हैं गिन करवक्रमक होता अलकिल या एरिल समू हो सकता है अब यहाँ पर जो ग्रिन्यार रीजेंट है उसमें हम जानते हैं मैगनिशम धातू होती है जिस पर पॉजटिव चार्ज होता है जो कि यह इलेक्ट्रो पॉजटिव है और साथ इस साथ उससे जुड़ा हुआ जो एलकिल समू है या एरिल यहाँ पर जो कार्बन है उस पर नेगेटिव चार्ज है और यह इस तरह से एक न्युक्लियो फाइल की तरह कारें करेगा या समिज लीजे कि इलेक्ट्रो देने वाले समूव की तरह कारें करेगा तो यहाँ पर हम जब एलकिल मैगनिशम हैलाइड ग्रिनार अभिकरम की क् से कराते हैं तो यहाँ पर हमें और फिर उसका जब हम जलब घटन करते हैं तो हमें सीधे ही कार्बाग्जलिक अमलप्राप्त होते हैं इस अभिकरे में होता यह है कि जो ग्रिनार अभिकरमक है जिसमें हम मैगनिशम पर पॉजिटिव चार्ज देख रहे हैं और एलकिल तो कार्बन ऑक्सीजन के बीच जो इलेक्ट्राइन जोड़ा है या दूइबंध है उसमें से पाई इलेक्ट्राइन जोड़ा किसी भी ऑक्सीजन पर शिफ्ट हो जाता है जिससे ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ इससे अब जो हमारा alkyl magnesium halide का alkyl समू है वो जाकर यहाँ पर जुड़ जाता है क्योंकि वो electro negative है और इस तरह से वो वहाँ पर जुड़ जाता है साथ ही साथ जो ग्रिन्यार अभिकर्मा का positive part है यानि कि mgx वाला समू है वो जाकर oxygen से जुड़ जाता है क्योंकि oxygen पर यहाँ पर negative charge होता है और इस तरह से यहाँ पर जो पूरा जो माध्यम होता है वो dry ether की उपस्तिती में कराई जाता है और यहाँ पर जो हमें mediator जो मिलेगा मध्धवर्ती उत्पाद मिलेगा वो होगा R, C जिससे जुड़ा होगा double bond O और साथ ही साथ कारबन से ही जुड़ा होगा एक दूसरा oxygen और जिसके दूसरे बंद की पूर्ती होगी MgX के द्वारा अब जैसे ही species का हम hydrolysis करते हैं अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो oxygen है O MgX में से जो oxygen है उस पर negative charge है और magnesium पर positive charge है तो जब हम hydrolysis करेंगे तो hydrolysis से हमें H plus मिलेगा और OH minus मिलेगा तो यहाँ पर जो H plus होगा वह oxygen से जाकर जुड़ेगा क्योंकि उस पर negative charge है और जो OH समू, OH minus समू होगा वह जुड़ जाएगा magnesium से और इस तरह से हमें final product मिल जाएगा R, C, O, O, H साथ ही साथ यहाँ पर magnesium hydroxy halide यहाँ पर हमें मिल जाएगा तो इस तरह से बड़ी आसानी से हम greener region का उप्योग करके लिए कॉर्बोग्जलिक acid प्राप्त कर सकते हैं यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो कॉर्बाग्फलिक acid बन रहा है उसमें जो हमने alkyl magnesium halide में जो alkyl समुह लिया है उससे एक कार्बन अधिक होते हैं उधारन के लिए यदि हम यहाँ पर methyl magnesium halide लेते हैं CH3 mgbr लेते हैं और इसकी क्रिया जब हम carbon dioxide से कराते हैं तो जो हमें कॉर्बाग्फलिक अम्ल मिलेगा वह होगा यहाँ पर ethenoic acid यानि कि CH3 COOH तो यहाँ पर हम देख रहे हैं जो करणे के अलकिल समू था जब की हमें जो कर्बाग्फलिक अम्ल मिल रहा है उसमें 2 कार्बन है तो यहाँ पर देख रहे हैं कि जो क्टर्वारा भी हम करव methane बॉक्षिलिक अश्विक कर सकते हं और हम ये भी जानते हैं कि is आफ है नोर ड नेव अज इसक्क है बॉक्षित yanateओं कर्वं उप्राप्ट करने के लिए कर हैं हम यहां पर हम उदारान भी दे सकते हैं जैसे कि हमने लिया है मेधायल क्लोराइल और हमें जाता है CH3CN अब यहाँ पर नाइट्राइल का जैसे हैं हम हाइड्रोलिसिस करेंगे तो हाइड्रोलिसिस पहले हम जब करते हैं अमली जलब घटन जब हम करेंगे तो हमें मिलेगा CH3C double bond O और साथ ही साथ मिलेगा NH2 क्योंकि यहाँ पर जलब घटन करने पर जो ऑक्सीजन है वो कार्बन के साथ जुड़ेगा और जो दोनों हाड्रोजन है वो नाइट्रोजन के साथ जुड़ जाएंगे और इसका हम आगे और जलब घटन करते हैं तो यहाँ पर हमें सीधे क इसकी क्रिया मैगनीशियम से कराएंगे तो हमें ग्रिनारीजोंट मिल जाएगा CS3MGCl और इसकी क्रिया वापस जब हम कार्बन डायोकसाइट से कराएंगे तो हमें मिल जाएगा कार्बाग्जलिक अमल तो इस तरह से इन विधियों का उप्योग करके हम सीधे अलकिल यहां पर हम देख रहे हैं कि जो एसल घ्लोराइड है जिसका सूत्र होता है आर, C, double bond, O, C, L यहाँ पर कार्बन से जोड़ा हुआ ओक्सीजन भी इलेक्ट्रो नेगटिव है और क्लोरीन भी जादा कार्बन की तुलना में अधिक इलेक्ट्रो नेगटिव है तो यहाँ पर जो ओक्सीजन है वह कार्बन ओक्सीजन के बीच जो पाई लेक्ट्रान जोड़ा है उससे अपनी तरफ कीचेगा लेकिन पुना यह बैकबोंडिंग करके लेक्ट्रान पेयर दे देता है और यहाँ पर चुकी क्लोरीन बहुत अच्छा लीविंग रूप होता है इसलिए यह कार्बन क्लोरीन के बीच के इलेक्ट्रान जोड़े को लेकर सील माइनस के रूप में बाहर निकल आता है जैसे ही यह सील माइनस के रूप में बाहर निकलेगा यहाँ पर कार्बन पर पॉजिट्व चार्ज आ जाएगा इसे electron की आवश्यक्ता होगी और इसे electron की पूर्ती करेगा जल जल में oxygen के उपर lone pair होते हैं जिसे यह carbon को donate करेगा और इसके साथ बंद बना लेगा और हमें नई species मिलेगी R, C double bond O, OH2 यहाँ पर oxygen पर होगा positive charge क्योंकि इसने अपने lone pair बंद बनाने के लिए दिये हैं अब जैसे ही oxygen पर positive charge आएगा यहाँ oxygen hydrogen के बीच के electron जोड़े को खीचेगा और hydrogen H plus के रूप में बाहर निकल आएगा और इस तरह से हमें जो सरचना मिलेगी वो होगी carboxylic acid की R, C double bond O, OH तो इस विधी के द्वारा हम acyl chlorideों से सीधे ही carboxylic अमलप्राप्त कर सकते हैं इसी तरह से एक और महत्तुपणिविधी है जिसमें हम acyl anhydride के द्वारा acyl anhydride के द्वारा carboxylic acid प्राप्त करते हैं acyl anhydride जैसे कि यहाँ पर हम ले रहे हैं benzoic anhydride आपको बता दें कि जो anhydride बनते हैं वह अमलों के दो अन्मों के बीच से एक जलका अनुनिश्कासित हो जाने के द्वारा बनते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं यह जब हमने लिया है benzoic anhydride तो यह बना है यहां पर हम देख रहे हैं जो बेंजोइक एन हड्राइड है इसका सूत्र है C6H5 C double bond O फिर इसके बाद O, फिर C double bond O, C6H5 तो यहां पर जो बेंजोइक एन हड्राइड है जब हम इसका अमली जल अभघटन करते हैं तो हमें दो अनु बेंजोइक अमल के प्राप्त होंगे यहां पर हम देखें कि जो एन हड्राइड है उसमें से oxygen बीच में है और दोनों तरफ कार्बन है तो कोई भी carbon oxygen का बंद यहां पर विदलित हो सकता है क्योंकि दोनों ही equal है तो यहां पर जैसे ही carbon oxygen के बीच एक बंद तूटता है तो वहां पर चुकि oxygen electronegative है इसलिए इस पर negative charge आ जाता है जबकि दूसरे जो carbon है उस पर positive charge आ जाता है और जैसे ही यहां पर हम इसका hydrolysis करेंगे तो hydrolysis है हमें मिलेगा H plus ion और OH minus ion तो H plus ion आप समझ सकते हैं यह oxygen के साथ जाकर जुड़ जाएगा जबकि OH minus है वह carbon से जाकर जुड़ जाएगा और इस तरह से हमें दो आणू बेंजोईक अमल के प्राप्त हो जाएंगे इसी तरह से यदि हम यहां पर मिश्रत अन्हाट्राइड लेते हैं यहनि कि जैसे हमने यहां पर लिया है बेंजोईक एथेनोईक अन्हाट्राइड जो कि बेंजोईक अमल और एथेनोईक अमल के द्वारा प्राप्त हुआ हो तो इसका सूत्र होगा C6H5, C double bond O, फिर से O, C double bond O, और CH3, यहां पर भी अब देख रहे हैं कि जो एथेनोईक अमल तरप का जो ऑक्सीजन कार्बन बंध है वो यहां पर तूटेगा और इस तरह से ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आएगा और कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा और जब हम इसका हाड्रोल जब पर देख serious के जबता है वक्सीजन से जुड़ जायेगा और इस तरह से हमें बैंजोई कैसिड और एफिक एंचेड का मिशेण प्राप्त हो गां मुथ वाप्तू से तरफिक हम कारभॉग्जड इसलिक प्रस्ट प्राप्त कर सकते हैं इसके बाद और एक महट्टापू और ऐलकोहल की क्रिया आपस में कराई जाती है तो यहाँ पर जल का एकणू निश्काशित होता है और एस्टर बनते हैं और यह जो अभी क्रिया होती है वो रिवर्जिवल होती है उती क्रमणी होती है यानि कि एस्टर का निर्मान होना और एस्टर का फिर से जल अभगटित होकर कर्बॉक्लिक अमना और एलकोहल में तूट जाना यह क्रिया आपस में चलती रहती है तो यहाँ पर जब हम किसी भी कार्वक्तलिक एसिट की क्रिया एलकोहल से कराते हैं तो हमें इस्टर प्राप्त होते हैं जैसे कि हमने लिया है एथेनोईक एसिट जल अभघटन करते हैं तो हमें फिर से कॉर्बाउग्सिलिक अमल तथा एथेनोल प्राप्त हो जाएंगे इस तरह से माल लेजिए हमने लिया है एथिल बैंजोएड यानि की कार्बन और ऑक्सीजन का जो बंद है वह तूटेगा ऑक्सीजन पर नेगटिव चार्ज आएगा कार्बन पर पॉजिट्व चार्ज आएगा और जब हम इसका जलब गटन करेंगे तो हमें मिलेगा एच प्लस और ओएच माइनस एच प्लस जुड़ जाएगा डेगटिव चार्ज आउक्सीजन से जबकि ओएच जुड़ जाएगा कार्बन से और इस तरह से हमें यहाँ पर मिलेगा बेंजोई इस तरह से हम एस्टर्स के जलब घटन के द्वारा बड़ी आसानी से कार्बॉग्वलिक और एथिनॉल प्राप्त कर सकते हैं इसी तरह से मालीजे हमने यहाँ पर लिया है एथिल ब्यूटिनोएट यहाँ पर दोनों ही समू जो है वह अलकिल समू है तो यहाँ पर भी हम इ बड़ी श्रिंखला है है वो हमें एसिट के रूप में प्राप्त होगी और यह होगी ब्यूटेनोइक एसिट और साथ ही साथ जो छोटा एलकॉक्सी समू है सी टू एच फाइब ओ है उसके साथ जुड़ जाएगा ओएच माइनस और हमें यहाँ पर मिलेगा जो सी टू हैं तो यह भीन भीन प्रकार की विधियां हमने जानी जिनके द्वारा हम कार्बोग्सलिक एसिट का निर्मान कर सकते हैं आईए अब हम कार्बोग्सलिक एसिट से सम्मंदित कुछ कन्वर्जन रियक्शन रुपांतरन अभिक्रियाओं को देखते हैं मालीजे हमारे पास द नार कार्बन परमानू की एक शुंखला है जिसमें की हाइड्रोक्सल समू जुड़ा हुआ है और इसे हमें परिवर्थित करना है ब्यूटे नौइक एसिड में यानि कि आप समझ सकते हैं जो ओएस समू है उसे हमें यहां पर जो एक कार्बन वाला वाला साथ ही साथ ओए स परिवर्थित करना है जानते हैं कि जब हम ऐल कोहलक और ऑक्सिकरण करते हैं तो ऑक्सिकरण करने के द्वारा हम इसे Just according कर सकते हैं और यहां पर कोई भी besta gör Θabytes कर सकते हैं से कि यहां पर हम ले सकते हैं क्रोमियम ऑक्साइड और अरत्स इस न्हि एसे हम कहते हैं Jones रीजन तो इसके द्वारा सीधे ही जो एलकोहल है उनका ऑक्सीडेशन करके हम कर्वाउक्सलिक एसिड प्राप्त कर सकते हैं तो इस तरह से ब्यूटेन wants और क्रोमियम औक्साईड और sulfuric acid की उपस्तते में oxidation करने पर हमें butanoic acid प्राप्त हो जाएगा इसी तरह से माली जी दूसरा उधारण यहाँ पर दिया हुआ है बेंजाइल एलकोहल से phenyl ethanoate amyl प्राप्त करना किस तरह से किया जाएगा तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो बेंजाइल एलकोहल है इसका सूत्र होगा C6H5CH2OH अब यहाँ पर भी यहाँ पर जो बेंजाइल एलकोहल समू है यहाँ पर CH2OH में से जो वह समू है इसको हमें परिवर्तित करना है देखिए फेनिल एथे नो एट आमलमी तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो बेंजीन है उससे एक ही का ना है ए थे नो एट आमलम ए यहाँ पर हमें एक कार्बन को बढ़ाना होगा यहनिकी यहाँ पर हमें श्रिंगुला का अवरोहन करना होगा और श्रिंग göra करने के लिए हम जानते हैं ही पहले जो OH समू है, इससे हमें किसी भी अलकाइल समू से प्रतिस्थापित करना होगा, तो यहाँ पर हम इसकी क्रिया करा लेते हैं, hydrogen bromide से, और इस तरह से जैसे ही हम hydrogen bromide से क्रिया कराएंगे, जो OH समू है, वो proton ग्रहन करके जल के रूप में निस्काशित हो जाएगा, और यह जो है BR सम समू वहाँ पर प्रतिस्थापित हो जाएगा, तो इस तरह से हमें मिल जाएगा benzyl bromide, अब हम जानते हैं, bromide समू को असानी से साइनो समू के द्वारा प्रतिस्थापित किया जा सकता है, और इस तरह से जब हम इसकी क्रिया potassium cyanide से करेंगे, तो potassium positive charge होने की वज़े से bromide को KBR के रूप में बाहर निकाल लेगा, और जो sinocene समू है वह यहाँ पर कार्बन से जुड़ जाएगा, और इस तरह से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एक कार्बन की बढ़ोतरी हो चुकी है, अब हम जानते हैं कि जो nitriles होते हैं, उनका जल हम आगे जल अबगटन करते हैं, तो यहाँ पर जब हम जल अबगटन करेंगे, तो कार्बन के साथ जुड़ेगा oxygen और जल का जो दोनों hydrogen होगा, वो nitrogen के साथ जुड़ जाएगा, तो इस तरह से हमें मिल जाएगा C6H5, CH2, C double bond O, NH2 और जब हम इसका आगे जल अबगटन करेंगे, तो हमें मिल जाएगा यहा और हम जानते हैं कि एमाइड को थोड़े से और अमली माध्यम में गर्म करने पर हमें मिल जाएगा यहाँ पर carboxylic acid यानि की benzyl ethenoic acid 6H5, CH2, COOH, तो इस तरह से हमने यहाँ पर carbon shrinkla का अवरोहन किया, और इसके लिए हमने bromide को प्रतिस्थापित किया, साइनो समू से और हमें जलब घटन किया, जिससे हमें यहाँ पर carboxylic acid प्राप्त हुआ, तो इस तरह से यहाँ पर हम benzyl alcohol से phenyl ethenoid प्राप्त कर पाए, इसी तरह से और उधारन ले रहे हैं, यहाँ पर हमारी पास है nitrobromobenzene, यहाँ पर 3-nitrobromobenzene और इससे हमें परिवर्तित करना है, 3-nit nitrobenzoic acid में, तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि जो benzene है, उसमें एक BI समू है, और उससे जो meta position है, यहाँ पर यहाँ पर एक nitro समू जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर जो हमारा जो product है, उसमें भी 3-nitrobenzoic acid है, यहाँ नाइट्रो वहाँ पर भी उपस्तित है, लेकिन जो यहाँ पर bromo समू है, वो यहाँ पर oic acid में परिवर्तित हो चुका है, तो इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर जो BR समू है, तो हम जानते हैं कि जो alkyl hyalide होते हैं, या aryl hyalide होते हैं, उनको हम greenar region में परिवर्तित कर सकते हैं, तो इसकी क्रिया जब हम magnesium से क पर आएंगे, तो यहाँ पर हमें, आप देख सकते हैं, C6H5MGBR यह मिलेगा, जिसमें जी जो benzene ring है, उसमें नाइट्रो समू भी उपस्तित होगा, और जब यह greenar region हमने पढ़ा है, जब इस greenar region की अभिक्रिया हम carbon dioxide से कराते हैं, तो यहाँ पर चुकि जो alkyl ring होगी, उस पर negative charge होगा, और magnesium पर positive charge होगा, तो यहाँ पर जो carbon dioxide है, उसमें भी जो carbon है, उस पर positive charge है, क्योंकि यहाँ पर oxygen जुड़ा हुआ है, oxygen electron negative है, और वह पाई electron जोड़े को अपनी तरफ खीच लेता है, तो यहाँ पर अब यह जो ring है, जिस पर negative charge है, वो सीधे जाकर carbon से जुड ज और इसका जब हम आगी जलब घटन करेंगे, तो हमें मिल जाएगा 3-neutral benzoic acid, तो इस तरह से जिन अभी क्रियाओं को हमने पढ़ा है, उनका ही step by step उप्योग करते हुए, हम अपने product तक पहुँच जाते हैं, इसी तरह से एक और उधारण हम ले रहे हैं, यह उधारण है, यहाँ पर 4-methyl-acetophenone, 4-methyl-acetophenone और इसे हमें परिवर्तित करना है 1,4-dicarboxylic acid में, तो यहाँ पर हम जान रहे हैं कि एक जो 1-methyl-acetophenone है, उसमें बेंजीन रिंग से 1,4-position पर एक तरफ मेथायल समू जुड़ा हुआ होगा, और दूसरी तरफ यहाँ पर CO3-S3 सम जुड़ा होगा, अब इसका जब हम oxidation करेंगे, क्योंकि यहाँ पर डाइ-carboxylic acid हमें प्राप्त करना है, यहनि कि जो अलकाइल समू है, वह भी carboxylic acid में परिवर्तित होगा, और साथ carboxylic samu में परिवर्तित होगा, और जो CO3-S3 समू है, यहाँ भी carboxylic samu में परिवर्ति होगा, तो इसके लिए हम यहाँ पर करेंगे oxidation, और यहाँ पर हम छारी मध्यम में जब इसका potassium permagnate के साथ oxidation करेंगे, तो दोनों ही समू, alkyl samu तथा acyl samu, दोनों ही यहाँ पर carboxylate samu में परिवर्तित हो जाएंगे, और चुकि यहाँ पर हमने छार लिया है, potassium hydroxide लिया है, इसलिए हमें potassium salt इसका मिलेगा, और इस तरह से जो सरचना मिलेगी, वहाँ पर होगा 1,4 position पर benzene ring में COO के समू यहाँ पर उपसित होंगे, जिसे हम कह सकते हैं 1,4 di carboxylate ion, यहाँ फिर हम कह सकते हैं, यहाँ पर चुकि 2 potassium जुड़े हुए हैं, इसलिए हम कह सकते हैं, di potassium benzene 1, 1,4 di carboxylate ion, और इस तरह से जब हम इसका आगे जलब घटन करेंगे, अमली जलब घटन करेंगे, यहाँ हम कह सकते हैं, इसका protonation करेंगे, तो हमें benzene 1,4 di carboxylic acid प्राप्त होगा, तो इस तरह से हम अभीक्रिया का उप्योग करके, यहाँ पर 1 methyl acetophenone से 1,4 benzene 1,4 di carboxylic acid प्र सकते हैं, इसी तरह से और भी हम उदारन ले सकते हैं, माल दीजे हमारे पास है, cyclohexene, cyclohexene हम समझ सकते हैं, एक 6 carbon की cyclic ring होगी, जिसमें कि किसी भी 2 carbon के बीच एक द्वीबंध होगा, अब हम इसकी क्रिया, यहाँ पर भी हमें क्या करना होगा, oxidation, क्योंकि यहाँ पर जो द्वीबंध है, वही बंध टूटेगा, और यहाँ पर जब हम इसका अमली माध्या में, potassium per magnet के द्वारा oxidation करेंगे, तो यहाँ पर जो द्वीबंध से जुड़ा हुआ है, दोनों carbon, वो दोनों carbon COOH समुह में परिवर्तित हो जाएंगे, उनका oxidation हो जाएगा, और COOH समुह में यह परिवर्तित हो जाएंगे, और इस तरह से जो ring थी वो अब open हो गई है, और इस तरह से हमें जो सरचना मिलेगी, जिसमें की पहले और छटवे नंबर के carbon पर OIC समुह, COOH समुह पस्तित है, इसलिए इसका नाम हो जाएगा, hexane 16-dioic acid, और आप जानते हैं कि यह जो compound है, इसका सामाने नाम होता है, adipic acid, जिसका की बहुलक निर्माण में उप्योग किया जाता है, तो इस तरह से जितनी भी रासानिक अभी क्रियाओं को हमने पढ़ा है, preparation reactions को हमने पढ़ा है, उनका उप्योग करके, हम किसी भी दिये गए, योगी को हम चाहे, जो इसी conversion reactions अब इसके बाद हम जानते हैं, कार्बाग्जलिक अमलों के भातिक और रासाइनिक गुणों को, सबसे पहले हम देखेंगे भातिक गुण, यदि हम एलिफेटिक कार्बाग्जलिक योगिकों की बात करें, तो यहाँ पर कार्बन नमबर 1 से कार्बन नमबर 9, यनि क 9 कार्बन तक की जो श्रिंखला वाले कार्बाग्जलिक एसिड होते हैं, यह भातिक रूप से द्रव अवस्था में पाए जाते हैं, यनि कि जो इनकी भातिक अवस्था होती है, वो यह द्रव अवस्था होती है, साथी साथ यदि हम इनमें कलर देखें, तो यह रंग हीन ह होते हैं और साथ ही साथ इन में कुछ अरूचिकर गंध होती है अन्प्रीजन यहां पर स्मेल इनकी होती है जबकि नौ से अधिक कार्बन वाले कार्बन शिंखला वाले जो कॉर्बाकलिक एसिड होते हैं वो कुछ मोम की भाती सौफ्ट सॉलिड स्टेट में पाए जाते हैं और यह कुछ बहुत थोड़ी मात्रा में वाश्फिसील भी होते हैं साथ ही साथ यह रंग हीन होते हैं और साथ ही साथ यह गंध हीन भी होते हैं इन में किसी भी प्रकार की गंध नहीं पाई जाती है इसके बाद हम देखें इनके कौथनांग तो यहां पर जो इनके कौथन हैं और इसके पीछे कारण है इनका इनके बीच पाया जाने वाला जो हाइड्रोजन बंद यहां तक की देखा गया है कि जो हाइड्रोजन बंद होते हैं यहां पर आप देख सकते हैं जो एसटीक एसट की सरचना होती है यहां पर आर सी डबल बांड ओ और यहां पर आप देख रहे हैं कि कारण से जुड़ा हुआ जो एक तरफ ऑक्सीजन है और दूसरी तरफ हाइड्रोजन है यह दूसरे इसी भी प्रकार के जो कार्बाक्सलिक अमल होगा उसके हाइड्रोजन औ हम डाइमर कहते हैं और यह डाइमर इतने ज्यादा मजबूत होते हैं कि वाश्प अवस्था में जब यह गर्म किया जाता है तो वाश्प अवस्था में भी यह डाइमर के रूप में रहते हैं यानिकि इनके बीच जो बंद होता है आड्रोजन बंद वह नहीं टूटता है और यही वज़ा है कि इनका जो कुथनांग होता है वो अधिक होता है इसके बाद हम देखें इनकी जल में विलेता तो जल में विलेता के पीछे भी काराण होता है जल के अडूबों के साथ हाइडरोजन बंद बनाना लेकिन यहाँ पर हम देखें कि जो कम कार्बन शिंखला वो तो बड़ी आसानी से जल में घुल जाते हैं लेकिन जैसे जैसे ही carbon श्रिंखला बढ़ती है यानि कि एलकाइल समूर बढ़ता है और हम जानते हैं कि जो एलकाइल समूर होते हैं वो हाडरोफोबिक Nicheur के होते हैं जल विरागी सवभाव के होते हैं इसलिए एलकेल श्रिंखला के बढ़ते जाने से इनकी जल में विलेता धीरे-धीरे कम होती जाती है दूसरी और यहाँ पर हम देखें जो aromatic compounds होते हैं तो उनमें भी जो छोटे aromatic carboxylic acid होंगे कम carbon shrinkला वाले जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं benzoic acid तो benzoic acid ठंडे जल में तो जल में नहीं घुलता है लेकिन यदि गर्म जल लिया जाए तो यह उसमें घुल जाता है इसके अलावा जितनी भी aromatic carboxylic समू होते हैं carboxylic yogic होते हैं यह carbonic villicomine जैसे कि benzene है, ether है, alcohol है इसमें बड़ी आसानी से घुल जाते हैं तो यह है carboxylic amlok के भौतिक गुण, आएए अब हम जानते हैं इनके रासाइनिक गुणों को carboxylic amlok के जो रासाइनिक गुण है या इनकी रासाइनिक अभिक्रिया है इनकी सरचना के आधार पर या इनमें होने वाले बंद के विदलन के आधार पर हम इन्हें चार भागों में बाढ़ सकते हूं आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कॉर्बाक्सली के सिदे उसकी सरचना होगी और सी ओ एच और साथ एक कार्बन से यहाँ पर जुड़ा हुआ है डबल पॉन तो यहाँ पर जो पहली रासानी कभी क्रिया होंगे जिसमें कि यहाँ पर ओ एच बंद का विदलन होगा यहाँ पर हड्रोजन है वो एच प्लस आइन के रूप में बाहर निकलेगा और आप समझ सकते हैं कि जब एच प्लस आइन देने का जो कारे होता है वो अमली प्रकृती को दर्शाता है यानि कि इसमें वो अभिक्रयाई शामिल होंगी जो कि इनकी अमली प्रकृती को दर्शाएंगी दूसरी प्रकार की अभिक्रियाएं वो होंगी जिसमें की पूरे OH बंद बाहर निकलेगा यहाँ पर कार्बन ओक्सीजन के बीच जो बंद है वो टूटेगा यानि की OH समू का यहाँ पर प्रतिस्थापन होगा तिसरी प्रकार की वो अभिक्रियाएं होंगी जिसमें की पूरा कार्बॉक्फलिक समू यहने की C, double bond, O, O, H यह भाग लेगा और चौथी प्रकार की वो अभिक्रियाएं होंगी जो की कार्बॉक्फलिक समू से जुड़े हुए अलकील या एरिल समू है उनमें हड्रोजन को प्रतिस्थापित करने वाली जो अभिक्रियाएं होंगी यानिकी हड्रोकार्बन में होने वाली प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं तो इस तरह से कार्बॉक्सलिक्समों की सभी रासानिक अभिक्रियाओं को हम चार वर्गों में बात देते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे वो रासानी कभी क्रियाएं जिनमें की OH बंद का विदलन होता है, यनि की जो इसकी अमली प्रकृती को दर्शाती हैं. जैसे कि हमने पहले भी देखा है कि जो इलकोहल है या फिनॉल है वो भी अमली प्रकृती दर्शाते हैं और जब हम इनकी क्रिया किसी सक्री धातू जैसे की सोडियम से कराते हैं तो यह यहाँ पर साल्ट बनाते हैं और साथी साथ हड्रूजन गैस निकलती है. तो यहाँ पर जो कार्बाक्सलिक एसिट होते हैं वो भी अलकोहल और फिनॉल की भाती इस प्रकार की अभी क्रियाएं देते हैं जब हम अलकोहल और फिनॉल की भाती जब हम कार्बाक्सलिक अमली की क्रिया भी सोडियम धातू के साथ कराते हैं तो यहाँ पर जो कार्बाक् गैस का निश्कासन दर्शाता है कि यह जो करवग्जलिक अमल होते हैं वो अमली प्रकृति के होते हैं इसके बाद हम देखें जो इनकी अमली प्रकृति को दर्शाने की दूसरी अभीक्रिया है यहां पर हमने देखा था कि जब हम फिनॉल की क्रिया छार के साथ कराते हैं या साल्ट बनाते हैं साथ यहां पर जल बनता है इसी तरह से फिनॉलों की तरह ही कर्बॉक्सलिक अमल भी प्रबल छारों यह जैसे कि सोडियम हाइड्रोकसाइट के साथ क्रिया करते हैं और यहां पर साल्ट बनाते हैं और जल निकलता है जबकि यह अभी क्रिया अल्कोहल नहीं देते जो यह दर्शाता है कि जो कार्बोक्सलिक अमला है वो फिनोलों की तरह ज्यादा अमली प्रकृति के होते हैं इसी तरह से हम यह भी देख सकते हैं कि जो कार्बोक्सलिक अमला है प्रबल छारों की साथ तो क्रिया करते ही हैं यह दुर्बल छार जैसे कि सोडियम कार्ब इनके साथ भी क्रिया कर लेते हैं और साथ यहां पर कार्बॉक्सलेट आयन बनाएंगे या उसका सोडियम साल्ट बनाते हैं और साथ यहां पर कार्बन डाय Oकसाइड गैस बाहर निकलती है तो इस तरह से हम देखें कि जो कार्बॉक्सलेक अमल है वो दुर्बल छारों के तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो करीचान वोते है यहिल को यह लेगा और फिनॉल की तुल्ला में अधिक अमली प्रकरती हैं